दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे पोएम my shadow. ये आपके cbse बोर्ड के इंग्लिश के क्लास फाइव के सिलेबस में है। तो हम इसे स्टार्ट करेंगे। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं आपके बोर्ड के पूरे सिलेबस को कंप्लीट कर रहा हूं इंग्लिश का, और अब तक तो मैंने बहुत सारे चैप्टर्स के ऊपर ऑलरेडी वीडियोस बना ही दिए हैं। यदि आपने उन सभी चैप्टर के वीडियोस को अब तक नहीं देखा तो ऊपर एक आई बटन होगा, आप सिंपली उसमें क्लिक करें, आपको सभी चैप्टर के वीडियोस मिल जाएंगे। और हाँ, आप हमारे चैनल को भी Subscribe कर दें, क्योंकि आगे मैं जब भी आपके सिलेबस से रिलेटेड वीडियोस बनाऊंगा वो आपके पास पहुंच जाएगा। तो चलिए अब इस पोएम को स्टार्ट करते हैं और लाइन बाय लाइन एनालाइज करते हैं। तो यहाँ पर एक छोटा सा लड़का है, यानी कि एक स्मॉल बॉय है, वो कहता है कि I have a little shadow that goes in and out with me. तो ये कहता है कि इसके पास एक छोटा सा शैडो है। लिटिल शैडो तो दोस्तों यहाँ पर कह सकते हो कि गलत वर्ड यूज़ हुआ है, लेकिन आप कह सकते हो सही भी है एक तरीके से। तो यहाँ कहा गया है कि इस लड़के के पास एक शैडो है जो इसके अंदर आता है और इसके बाहर भी जाता है। And what can be the use of him is more than I can see. और ये लड़का कहता है कि इसका कोई भी इस्तेमाल नहीं है, यानी कि इस शैडो का ये कुछ भी नहीं कर सकता, ये सिर्फ और सिर्फ इसे देख सकता है। He is very very like me from the heels up to the head. और अब ये जो लड़का है, ये जो टॉर्च लेकर है, ये कहता है कि ये जो शैडो है ना, ये पूरा का पूरा मेरे तरह है, मेरे हील से यानी कि उसके पाँव से लेकर उसके हेड तक यानी कि उसके सर तक। And I see him jump before me when I jump into my bed. और ये लड़का कहता है कि जब ये बेड में जंप करता है ना, जब सोने के लिए जाता है, आप कह सकते हो जब ये बेड में जाता है तो इससे पहले इसका जो शैडो है ना वो पहुंच जाता है। बेसिकली दोस्तों आपको पता होगा कि अगर आप किसी भी जगह या किसी भी चीज़ के ऊपर जाते हो तो आपका जो शैडो है वो आपके, आपसे पहले उसके ऊपर पड़ जाता है। The funniest thing about him is the way he likes to grow, not all the like proper children, which is always very slow. तो यहाँ कहा गया है कि ये जो शैडो है ना बहुत ही जल्दी ग्रो होता है, यानी कि ये बहुत ही जल्दी लंबा होता है एज़ कंपेयर टू अस, यानी कि as compare to proper children. Proper children मतलब दोस्तों जो बच्चे होते हैं ना वो बहुत ही धीरे धीरे ग्रो होते हैं, यानी कि बड़े होते हैं, लेकिन जो शैडो है ये बहुत ही जल्दी बड़ा हो जाता है। For he sometimes shoots up taller like an Indian rubber ball. और कभी-कभी ये जो शैडो है ये एकदम स्ट्रेट खड़ा हो जाता है, एकदम लंबा, किसके तरह, इंडियन रबर बॉल के तरह। And he sometimes gets, gets so little that there is none of him at all. और कभी-कभी तो ये बिल्कुल छोटा हो जाता है।
तो यहाँ हमें पता चला कि शैडो कभी बड़ा होता है और कभी छोटा होता है। ये सभी दोस्तों डिपेंड करता है लाइट के ऊपर। One morning very early before the sun I was up. तो एक दिन क्या हुआ, सुबह को एकदम सूरज उगने से पहले ही ये जो बच्चा है ये जाग चुका था। I rose and found the shining dew on every buttercup. और ये बाहर देखता है तो इसे पता चलता है कि जितने भी बटर कप है ना उन सभी के ऊपर ड्यू है, यानी कि ओस है। But my lazy little shadow like an arrant sleepy head, लेकिन इसका इसका जो शैडो है ना दोस्तों ये अभी तक सोया हुआ था। Had stayed at home behind me and was fast asleep in bed. तो ये लड़का कह रहा है कि इसका जो शैडो है ये इसके घर ही में छूट चुका है और अभी तक सो रहा है और ये लड़का यहाँ पर आया हुआ है। आप यहाँ कह सकते हो कि ये लड़का किसी गार्डन वगैरह में होगा या किसी जंगल वगैरह में। तो दोस्तों यहीं पर ये पोएम एंड होता है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये पोएम अच्छे से समझ में आ गया। अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स पर कमेंट करके पूछ सकते हो। आइए अब हम कुछ मीनिंग्स को पढ़ लेते हैं। सबसे पहला है इंडियन रबर बॉल, यानी कि वो जो शैडो था ना दोस्तों, जो मैंने आपको कहा था इंडियन रबर बॉल, यानी कि जितना इंडिया का रबर बॉल उछलता है उतना लंबा वो शैडो हो जाता है। बटर कप मतलब दोस्तों पीले रंग का फ्लावर, और एरेंट मतलब गंदा यानी कि बैड, और ये जो एरेंट स्लीपी हेड है इसका मतलब कम्प्लीटली इन अटेंटिव, आप कह सकते हो कि पूरा सो जाना या होश में ना होना।